नमस्ते मित्रों मैं आपका दोस्त और होस्ट आपके अपनी यूट्यूब चैनल मोदी जायका पर आप सभी का स्वागत करता हूँ आज हम बहुत ही हेल्दी नास्ता तैयार करेंगे केले का चीला जो की खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और कम तेल में बनके तैयार होगा तो चलिए शुरू करते हैं केले का चीला बनाने के लिए देखे चार पीस जो है केले लिए है और एक कप जो है चीनी लिए है एक गलास दूद लिए है और चावल का आटा एक कप लिए है और डेर कप जो है मैदा लिए है एक और हाप कप दुनों मिला के डेर कप है और आधा कप सूजी लिए है और इलाइची को बारी कूट लिये हैं तो चलिए सबसे पहले केले के छिलके को उतार लेते हैं और mixi grind के jar में इसे डाल के grind कर लेंगे इसी परकार सभी केले के छिलके अच्छे से उतार के हमें साफ कर लेना है और इसी में हम चीनी को भी add कर देंगे mixer grinder में दूद भी डाल देंगे इलाइची powder को भी add कर देंगे देखिए हमारा mixi grind में जो है अच्छे से जो है grind हो गिया है अब एक भॉगोना लेंगे और उसमें मैदे को add करेंगे डेर कप मैदा add कर दिये चावल के आटे को भी जो है add करेंगे सूजी को भी add करेंगे और इसको अच्छे से जो है mix कर लेंगे और mixer grinder में जो हमारा गोल बना है इसे भी इसमें डाल के एक अच्छा सा बैटर जो है तैयार करेंगे lumps नहीं होना चाहिए lumps होने पे खाने में अच्छा नहीं लगेगा तो इस चीज का ध्यान रखें देखें अच्छा सा जो है हमारा जो है बैटर तैयार हुआ है ना ज्यादा गाढ़ा है और ना ज्यादा पतला है इसको हम आधे गंटे के लिए ढख के रख देंगे जिससे हमारा सूजी जो है अच्छे से फूल जाए देखें आधा गंटा हो चुका है और अभी भी जो है ठीक है ना ज्यादा गाढ़ा है और ना पतला है इतना ही होना चाहिए अगर ज्यादा गाढ़ा हो तो थोड़ा सा पानी एड़ कर लेंगे लेकिन हमारा जो है बैटर ठीक है एक तावा को गैस के फ्लेम पे रख दिये है गर्म होने के लिए और इसमें एक चम्मच घी डाल दिये हैं अगर आप चाहें तो रिफाइन ओयल या सुद्धगी को भी डाल सकते हैं अब इसमें हम जो है एक जो है कर्चुल जो है उससे जो है बैटर को जो है डाल दिये हैं और इसे तावा को चारो साइड जो है इस परकार से उठाएंगे ताकि ये बैटर जो है फैल जाए दो-तीन मिनट तक के लिए एक साइड सेक लेंगे और इसे पलट देंगे ताकि दूसरे साइड भी हमारा अच्छे से जो है सिख सके देखे दोनों साइड जो है पलट पलट के अच्छे से से सेक लेंगे 102 मिनिट इस साइड एक से दूसरे मिनिट दूसरा साइड बहुत ही टेस्टी बनता है केले का चिला सुभा के नास्ते में जरूर यूज करें अब हम इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में इसी परकार जो है हम सभी चिले को जो है बनाएंगे तवा हमारा गर्म हो गिया है एक चम्मच इसमें छोटा चम्मच घी को एड़ कर दिये है और इसमें एक बड़ा चम्मच जो है बैटर को जो डाल के और तवा को चारो साइड जो है इस परकार से करके फैला देंगे जिससे हमारा बैटर चारो साइट फैल जाए और दो मिनट के लिए इसे एक साइट सिखने देंगे अब इसे पलट के दूसरे साइट भी दो मिनट तक अच्छे से से शेक लेंगे काफी हेल्दी नास्ता बन के तयार होता है देखिए अब हम इसे निकाल लेते हैं इसी परकार सभी चीले को रेडी कर लेंगे देखिए दोस्तों हमारा जो पलेट में चीला बन के रेडी हो गया है अगर मेरा रेष्पी आपको पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक करे सब्सक्राइब करे और बैल के भी आइकन को दबा दे जिससे लेटेस्ट वीडियो हम आपके पास ला सके धन्यवाद